Hello everyone, welcome back to our channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. So guys, हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं एनिमल क्लासिफिकेशन से। सो फर्स्ट Phylum है आज हमारा, वो है Phylum Porifera. ठीक है, पॉरी मीन्स आप लोग को ऑलरेडी एग्जाम में भी आएगा ये सब चीज। पॉरी मतलब पोर्स, फेरा मीन्स बेयरिंग। तो ऐसा एनिमल जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ पोर्स हैं और होल्स हैं, उसे हम बोलते हैं Porifera. तो एग्जाम्पल इसके Scypha, Euspongia, Bath sponge जिसे बोला जाता है, ठीक है, और Euplectella, ये सब आप लोग ने आपके टेंथ स्टैंडर्ड में ऑलरेडी किया हुआ है, वही एग्जाम्पल आप लोग कंटिन्यू कर रहे हैं। So these are aquatic animal. First point, aquatic animal है, पानी में रहते हैं लोग। Most of them are marine and few are fresh water dweller. They are also called sponges. So Porifera भी बोल सकते हैं और sponges भी बोल सकते हैं। तो ये ज्यादा ज्यादा अपना जैसे इनका जो सबसे ज्यादा नंबर है वो ओशन में है। मरीन वाटर मतलब सॉल्टी वाटर, कुछ ही इक्के दुक्के जो रहते हैं वो fresh water में मिलते हैं। Most of them have asymmetrical body. Asymmetrical मतलब आप कट करोगे तो दो पार्ट में लेफ्ट वाला राइट के उससे मैच नहीं खाता। Body of these animals consist of many cells with little division of labour. Division of labour जैसे कि हमारे में से लीवर अलग काम करता है, किडनी अलग काम करती है, ब्रेन का अलग फंक्शन है, हार्ट का अलग फंक्शन है, लेकिन ये सब हमारा division of labour है, काम बांटा गया है। उनमें सबसे काम नहीं, ऐसे काम नहीं बांटा गया, एक ही टाइप के कॉलर सेल्स हैं जो काम करते रहते हैं, मिला जुला के एक ही काम सब लोग कर रहे हैं, बांटा नहीं गया है। Hence their body is considered as a colony of different types of cells. ठीक है, तो कॉलोनी है मतलब मिलके रह रहे लोग, ये जो सेल्स हैं थोड़े थोड़े अलग दिखने में, अदरवाइज फंक्शन इनके अंदर डिफरेंशिएटेड नहीं है। They are sedentary animal. Sedentary मतलब मूवमेंट नहीं दिखाते, मूवमेंट हिलते डुलते नहीं यहां से वहां। On their body they bear numerous minute pores. Minute मतलब छोटे छोटे pores called ostia, through which water enters. सब लोग ध्यान रखना, ऑस्टिया से पानी अंदर आता है in the body cavity. Spongocoel, body cavity को स्पॉन्जोसील, सील मतलब क्या होता है? कैविटी, आप लोग को लास्ट लेक्चर में ही बताया था। Water leaves the body through single large opening called osculum. तो ऑस्टिया एंड ऑस्कुलम का फंक्शन आप लोग जान चुके हैं। ठीक है, देखिए यहाँ से ऑस्कुलम पानी बाहर फेंक रहा है, यहाँ से देख सकते हैं आप लोग, दिखाया गया है। ठीक है, water is circulated in the body through the canal system.
During its circulation, cells of the animal body absorb the food and exchange respiratory gases and release excretory products. तो ये जो रास्ता बना है ये कैसे कनाल, कनाल क्या होता है जहां आर्टिफिशियली हम लोग पानी को बहाते हैं, कैनाल नेचुरल भी होता है, लेकिन जो जैसा उसका पानी का बहाव, जैसे जहां पे ढलान है उसी को फॉलो करता हुआ वो बहता रहता है। इसी तरह इसकी बॉडी में कैविटी है, पानी जैसे दे-, जैसे कि वो नॉर्मल समझिए ओशन के अंदर पानी ऐसे बह रहा है, कुछ पानी इसके अंदर से भी बह सकता है, ये खींचता नहीं है, सक नहीं करता, ये ध्यान रखिए। पानी हर जगह से एंटर का पानी कहीं भी घुस सकता है। तो जब ये पानी अंदर घुसता है तो ये क्या काम करता है, जैसे ये देखिए कॉलर सेल्स है, ये सब क्या करते हैं, एक्सक्रीटरी जो डाइजेशन के बाद जो चीजें प-, बची हुई हैं, वेस्ट प्रोडक्ट प्लस एक्सक्रीटरी चीजें, वो इसमें रिलीज कर देते हैं। रेस्पिरेटरी गैसेज एक्सचेंज मतलब जो उनको चाहिए ऑक्सीजन वो ले लेते हैं और उनके जो CO2 kind of product है वो छोड़ देते हैं। तो यहां से और प्रोडक्ट, और इसी के साथ एक चीज हो गई, दो हो गई, और तीसरी चीज खाना भी अपना वो इसी के थ्रू लेते हैं, इसी वाटर मूवमेंट के थ्रू। साइकॉन का एग्जाम्पल दिया है तो आप लोग देख सकते हैं, इसे इरेज करके आपको इसका स्ट्रक्चर बता देता हूँ। ऑस्कुलम देख पा रहे हैं आप लोग, ऊपर ओपनिंग है, ऑस्टिया साइड में ओपनिंग है, ठीक है। उसके बाद ये पूरी बॉडी का एक स्ट्रक्चर है, देख रहे हैं आप लोग, ऐसे दिख रहा है खजूर जैसा। फिर कोआनोसाइट्स, कोआनोसाइट्स क्या है, कॉलर सेल्स, ठीक है। एपोसाइट, एपोपाइल सॉरी, इसे डायग्राम के थ्रू देख लेते हैं कि इंटरनली ये कैसा होता है, ऐसे रोटेटेड रहता है। एक सेकेंड, डबल लेयर, सो ये जो गैप दिख रहा है आपको, इसे बोलते हैं एपोकाइल। तो ये, ये जो है वो दिख रहा है गैप बना है, तो ये बोलते हैं कैनाल सिस्टम फॉर्म कर रहा है। और ये बाहर वाला जो है वो हमारा सेल है, कोएनोसाइट, ठीक है। और यहाँ पे इसे, ये जो अंदर, तो यहाँ पे भी डबल लेयर हो जाएगा इस तरह से। तो ये अंदर की तरफ जो जाता है इसे इनकरेंट कनाल बोलते हैं या इनकमिंग कनाल। Sponge का ये स्ट्रक्चर है, स्पोजिनिया और स्पोंजिया जिसे बोलते, सॉरी, और Euplectella. तो डायग्राम आप देख सकते हैं। स्पॉन्जोसील, जो सील मतलब खाली जगह, is lined by special flagellated cells called choanocytes और कॉलर सेल्स, जैसा कि मैं आप लोग को बताया था। फ्लैजिलेटेड मतलब इनका स्ट्रक्चर देखोगे तो आप ये बॉटल जैसे, तो इनके फ्लैजेला, फ्लैजेला मतलब एक जो वेवी एक हेयर लाइक स्ट्रक्चर रहती है एंड में।
Beating of flagella creates water current. तो ये क्या होता है, जैसे बोला ना मूवमेंट करते हैं वाटर करंट, तो वाटर को ऊपर नीचे करती है ये। बॉडी ऑफ दीज एनिमल्स, तो क्यों? क्योंकि फूड और गैसेस को फटफट लेना है, थोड़ा बाहर भी निकालना, तो ये मूवमेंट कौन क्रिएट करेगा? फ्लैजेला, किसका? कॉलर सेल का। Body of these animal set is supported by calcareous और सिलिकियस स्पिकूल्स या स्पाइक्यूल्स और प्रोटीनेशियस स्पॉन्जिन फाइबर। तो ये बॉडी का जो बेस है जिसपे ये खड़े दिख रहे हैं आपको, इसका जो जैसे हमारी हड्डियों में कौन हमारा बोन बनाता है? कैल्शियम, तो इससे हमारा बॉडी का बोन बन रहा है जिससे बेस स्ट्रक्चर होती है। इनके अंदर उसे बोलते हैं स्पाइक्यूल्स, जब बना हो कैल्शियम और सिलिकॉन, अ, सिलिकेट से, और जब प्रोटीन से बना हो तो उसे बोलते हैं स्पॉन्जिन फाइबर, और दोनों प्रेजेंट रहते हैं एक्चुअली। अब आते हैं, देखिए हम लोग धीरे धीरे जा रहे हैं। अब इसके बाद हम लोग पहले देखे थे हैबिटेट, देखे थे उनका कहाँ रहते हैं। सेकेंडली हम लोग देखे थे बॉडी स्ट्रक्चर, फिर उसके डिटेल सेल्स के बारे में सब जाने थे। अब उसके बाद हम लोग जाने कि इनके अंदर इंटरनल सपोर्ट सिस्टम क्या है। हाँ, और हैबिटेट पहले से हम हमेशा देखते हैं, कोई भी Phylum का मीनिंग जानना होता है कि उसके नाम की मीनिंग क्या होती है, और एग्जाम्पल्स प्लस आपको लास्ट वाला पार्ट है सेक्सुअलिटी उनकी जाननी होती है कि यूनिसेक्सुअल है कैसे हैं या बाइसेक्सुअल है। इतनी सारी चीजें आपको हर एक के अंदर फॉलो करना है, हर एक के अंदर, हर एक Phylum के अंदर। तो अब हमारा लास्ट पार्ट है सेक्सुअलिटी के अंदर। They reproduce asexually as well as sexually. Important point mark कर लीजिए। Asexual reproduction is performed by fragmentation and gemmule formation. So gemmule क्या होता है? ये इंटर, जैसे हम लोग बोलते हैं, ये क्या होते हैं? ये बर्ड है। बर्ड क्या होता है? जहां से न्यू ऑफस्प्रिंग आने वाला है, न्यू बेबी या न्यू ऑफस्प्रिंग। तो ये इनके अंदर जब बर्ड बने, इंटरनल बर्ड बने, उसे बोलते हैं जेम्यूल, ठीक है। और फ्रैगमेंटेशन, टूट के, जैसे कि ये पार्ट टूट गया, ये गिरेगा नीचे और यहां से कुछ नया पार्ट वापस से आ जाएगा। These animals have ability of regeneration. Regeneration मतलब खुद से वापस से प्रोड्यूस हो पाने के। Sexual reproduction is performed by the formation of gametes. तो आप लोगों को मालूम है टेंथ स्टैंडर्ड में कहते हैं कि गैमेट्स दो टाइप के होते हैं, मेल एंड फीमेल, और उनके मर्जर से जाइगोट बनता है, जाइगोट से एम्ब्रियो, फिर उसके बाद बेबी बन जाता है। फर्टिलाइजेशन इज इंटरनल, बॉडी के अंदर होता है fertilization, same everywhere. Development takes place through the indirect larval stage. तो अब जाइगोट बन चुका है तो यहाँ पे लार्वल स्टेज बीच में रहता है और उसके बाद ये लोग यंग वंस में प्रोड्यूस हो जाते हैं। तो रीजनरेशन किस में होता है? रीजनरेशन जब भी हम लोग यूज करते हैं वर्ड, वो यूज होता है असेक्सुअल के टाइम में, कि खुद से खुद को प्रोड्यूस कर पाने की कैपेसिटी। तो हमारा ऐसे अभी हम लोग बोन अपना कट करके हाथ कर दें तो अब क्या नया हाथ आ जाएगा? नहीं, तो हमारी रीजनरेशन कैपेसिटी वहां पे लिमिटेड, लेकिन हाँ स्किन डैमेज हो जाए तो वहां पे वापस से स्किन आ सकती है। लेकिन इनके अंदर क्या पूरा का पूरा एक नया बॉडी ही आ जाता है।
तो ये कैपेसिटी इनके अंदर होती है। तो सेक्सुअल असेक्सुअल दोनों बताया, तो दोनों इंटरनल है, जेम्यूल फॉर्मेशन भी इंटरनल है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी इंटरनल है। सो गाइस ये देखिए कॉलर सेल, यहाँ पे कॉलर सेल दिखाया गया, ये देखिए पूरे को कोएनोसाइट्स बोलते हैं, ये न्यूक्लियस है, ये कॉलर जिसको बोलते हैं, और ये फ्लैजेला। तो नेक्स्ट टाइम जब हम मिलेंगे वो आपको करवाएंगे तब हम निडेरिया और सिलेंट्रेटा। तो इसके पहले जिन्होंने हमारी टेंथ की वीडियो नहीं देखी प्लीज जाके आप लोग वो वीडियो भी देख लीजिए, क्योंकि हमने वहां पे बहुत ज्यादा डिटेल में चीजों को डिस्कस किया है, एक सेट मैनर में हमने वहां पे सब चीजों को पढ़ा है। तो अगर आप चाहें आपका टाइम हो और आपका इंटरेस्ट हो तो प्लीज जाके वीडियो देखना, otherwise we will repeat all those thing over here. So guys मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आपको वीडियो पसंद है लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना हमारे चैनल को। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then bye bye, have a great and nice day ahead.